Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम winter के लिए स्पेशल बाजरे के आटे की राब बनाएँगे। ये राब पीने में टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही हेल्दी होती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। एकदम कम समय के अंदर ये राब बन जाती है। winter में ये राब हमें ठंडी से प्रोटेक्ट करती है तो हमें रोज़ सुबह इसे ज़रूर पीना चाहिए। तो चलिए इस राब को बनाना शुरू करते हैं। मैंने गैस पे एक पैन गरम करने के लिए रख दिया है, जिसके अंदर हम दो बड़े चम्मच जितना घी डालेंगे। यहाँ पे मैंने मेज़रिंग स्पून का ही इस्तेमाल कर रही हूँ ताकि सही मेज़रमेंट का आपको पता चल सके और आप भी इसे अपने घर पे बना सके। अब इस घी को हम अच्छे से मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट हो जाए उसके बाद इसमें हम साढ़े तीन बड़े चम्मच जितना बाजरे का आटा डालेंगे। मेज़रिंग स्पून का ही इस्तेमाल करके मैंने आटा भी लिया है। अब हम इसे अच्छे से घी में भुनने देंगे। आप देख सकते हैं आटा बहुत ही अच्छे से भुन गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। इतने आटे को भुनने में मुझे सिर्फ एक आध मिनट का ही वक्त लगा है और कंटिन्यूस चलाते हुए हमें आटे को भुनना है। अब हम इसमें दो कप जितना पानी डालेंगे और एक तरफ हम कलछे से मिक्स करते जाएँगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना रहे। ये नॉर्मल सादा पानी ही लिया है मैंने। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें हम ढाई बड़े चम्मच जितना देसी गुड़ ऐड करेंगे। टू एंड हाफ टेबल स्पून जितना देसी गुड़ है। अगर आप वाइट गुड़ ले रहे हो तो आपको ज़्यादा लेना है क्योंकि देसी गुड़ की मिठास ज़्यादा होती है, इसलिए मैंने इतना ही लिया है। सौंठ पाउडर डालेंगे पौना चम्मच। दालचीनी, लौंग और काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। मैंने छोटे से सिलबट्टे में सब कुछ कूट के पाउडर कर लिया है। इसमें दो लौंग, तीन काली मिर्च और वन फोर्थ इंच का छोटा सा मैंने तज का टुकड़ा लिया है इस तरह का। अब इसे हम अच्छे से उबलने देंगे ताकि ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। इस राब को मैंने दो मिनट मीडियम फ्लेम पे उबाला है और अब ये थोड़ी सी गाढ़ी हो चुकी है तो हम गैस की फ्लेम बंद कर लेंगे और इसे एक बाउल में निकाल के सर्व कर लेंगे। ये देखिए इस तरह की मैंने इसकी मीडियम कंसिस्टेंसी रखी है, ना ज़्यादा पतला और ना ज़्यादा गाढ़ा, उसी तरह का मैंने रखा है। हल्का सा ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा गाढ़ा होगा। काली मिर्च, दालचीनी और लौंग पूरा डालने के बजाय अगर आप इस तरह पाउडर करके डालेंगे तो उसका वेस्ट भी नहीं होगा और अच्छा सा टेस्ट भी इसे मिल जाता है। अगर आपको एक बार छान के इसे यूज़ करना है तो आप कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ऐसे ही सर्व कर रही हूँ। फ्रेंड्स, हमारे बाजरे के आटे की राब बनके तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबाएँ ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.